हेलो फ्रेंड्स, मैं Rakhi और Rakhi ki majedar rasoi में आपका स्वागत है।
आज बनाएँगे bhandare wali chawal जो बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं और यह बहुत ही खिले खिले भी होते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम इसे बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल को अच्छी तरह से धो लिए हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिए हैं जिसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और उसका पानी निथार करके अलग कर दिया है और इसे हम ढक करके आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे। देखिए चावल का पानी एकदम से सूख गया है और यह एकदम चावल जैसा भुरभुरा हो गया है। तो इसी तरह का चावल हमें चाहिए। इसे मैं कुकर में बनाऊंगी। अब जिस कटोरी से हम चावल लिए थे उसी कटोरी से डबल उसका पानी लेंगे। अब पानी में हम उबाल आने देंगे। तो इसी समय हमें इसमें घी ऐड करना है। तो मैं इसमें लगभग एक छोटा चम्मच घी ऐड करूंगी। इससे चावल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम एक चौथाई छोटे चम्मच नमक ऐड करेंगे। पानी उबल रहा है तो ये अपने आप ही मिक्स हो जाएंगे, हमें मिक्स करने की जरूरत नहीं है। और अब हम इसमें धुले हुए चावल को ऐड करेंगे और कुकर का ढक्कन लगा करके इसे लो मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक पकाएंगे। और जब कुकर का सारा प्रेशर निकल जाएगा तब हम इसे खोलेंगे। मैंने कुकर का ढक्कन खोल लिया है और आप देख सकते हैं कि हमारे चावल कितने खिले खिले बने हैं। मैं आपको हाथ में भी उठाकर दिखा दे रही हूँ। देखिए एकदम बिल्कुल ही चिपके नहीं है। और इसे पाँच मिनट के लिए इसी तरह से खुला हुआ छोड़ देंगे तो यह और भी खिल जाएंगे। तो इस तरह से भंडारे के लिए चावल बनकर के तैयार है।